इंस्टेंट तीखा mirchi ka achar इतना टेस्टी बनता है कि बनाते ही ख़त्म हो जाता है। कोई भी कंफर्ट फूड क्यों ना हो, इसका होना बहुत ज़रूरी है, तो इंस्टेंट ही इसे रेडी कर लेती हूँ। बस हरी मिर्च को छोटा-छोटा काट लेती हूँ, आप चाहें तो सिंपल चीरा लगा सकते हैं। अब ये तो बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि इसे अच्छे से धो के और सुखा लेना है और उसके बाद ही मिलाएंगे इसमें मसाला। अब किसी भी अचार का मसाला मैं रेडी करती हूँ ना, तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा हमेशा बना के रख लेती हूँ। जो भी बेसिक मसाला होता है ना, उसमें से थोड़ा बहुत हमेशा बच ही जाता है और जो मेरे हमेशा इंस्टेंट अचार बनाने में काम आता है। बेसिक अचार का मसाला बनाने के लिए साबुत धनिया, सौंफ, जीरा और थोड़ी सी लाल मिर्च और काली मिर्च, इसे अच्छे से भून लेना है और भुनने के बाद इसमें थोड़ी सी सरसों भी मिला लेनी है, काली या पीली कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सारे मसाले को हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसे पीस लेना है और ढेर सारा मसाला आपका बन के तैयार है। ये बिल्कुल बेसिक मसाला है, इसमें हल्दी, मिर्च, नमक आप बाद में ऐड कर सकते हैं। मसाले की क्वांटिटी आपको कैप्शन में मिल जाएगी, चेक कर लीजिएगा। आप किसी भी अचार के लिए इसे रेडी करके रख सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करके आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो, क्योंकि इस इंस्टेंट मसाले से आप 20 से भी ज़्यादा अचार रेडी कर सकते हो। और अचार रेडी करने के लिए आपको हर बार मसाला रेडी नहीं करना पड़ेगा। बेसिक मसाले में से ना थोड़ा सा मसाला मैं अलग निकाल लेती हूँ और इसमें हल्दी और मिर्च ऐड कर लूँगी। चाहे तो आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़रूरत के अकॉर्डिंग बाद में ही ऐड करती हूँ। तो बस कटी हुई मिर्च में मैंने 3 चम्मच ये मसाला ऐड कर लिया है। ऊपर से इसमें नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च रंग के लिए ऐड की है। सरसों तेल ही यूज़ करना, क्योंकि इसके बिना मज़ा नहीं आएगा। हल्का सा गरम करना और उसके बाद ठंडा भी कर लेना और उसके बाद ही इसमें ऐड करना, अच्छे से मिक्स करना। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा विनेगर भी डाल सकते हो, नहीं डालोगे तो भी चलेगा।
तो जाइए।
ये आप भी फटाफट से इस इंस्टेंट पिकल को रेडी कीजिए और इन्जॉय कीजिए और जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।